नमस्कार दोस्तों, इस वीडियो में आपका स्वागत है। तो इस वीडियो में आपको JNU LIFE SCIENCE के बारे में बताएंगे कि मैं कैसे प्रिपरेशन किया था और आपको कैसे प्रिपरेशन करना चाहिए। अगर physics, chemistry, math, biology weak है तो क्या क्या पोर्शन का ध्यान रखना है, कैसे प्रिपरेशन है, सब बताएंगे। एक स्टूडेंट ये भी पूछ रहे थे आप JNU LIFE SCIENCE में पढ़ते हैं और आप LIFE SCIENCE का वीडियो नहीं बनाते, ये क्या बात हुआ, आप दूसरे एग्जाम का बनाते हैं और LIFE SCIENCE का बनाते नहीं। तो ऐसा कोई बात नहीं, दूसरे एग्जाम का जो डेट डिक्लेयर कर दिया गया था इसलिए मैं ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो बना रहा था। अभी तक जेएनयू का कोई नोटिफिकेशन नहीं आया, इसलिए मैं अभी तक वीडियो इतना नहीं डाल रहा था। लेकिन मैं बत-, इस वीडियो में आपको बता दे रहा हूँ मैं एग्जैक्टली क्या किया था, आपको क्या क्या करना चाहिए और फिजिक्स, केमिस्ट्री, मैथमेटिक्स को कैसे हैंडल करना चाहिए ये भी बता दूंगा, ठीक है। तो देखिए मैं जो किया था पहले आपको बता दे रहा हूँ कि मेरा जो पोर्शन था, मेरा फिजिक्स केमिस्ट्री, केमिस्ट्री तो वीक, वीक इतना था नहीं, लेकिन मैथमेटिक्स और जब फिजिक्स, मैथमेटिक्स भी सही है, लेकिन फिजिक्स मेरा बहुत ही खतरनाक हालत था और अभी भी है कि फिजिक्स मैं पढ़ नहीं पाता हूँ। लेकिन मैं एक जुगाड़ लगाया था मेरे अनुसार कि मैं क्या किया था कि फिजिक्स का सब चैप्टर नहीं पढ़ के गया था, थोड़ा चालाकी किया था, लेकिन चालाकी काम नहीं देता, आपको पता है। तो जितना काम दे सके उतना मैं करके गया था कि काइनेमेटिक्स पढ़ लेते हैं, मैकेनिक्स पढ़ लेते हैं, क्योंकि ज़्यादातर क्वेश्चन वहाँ से पूछता है। ऐसे इलेक्ट्रोस्टैटिक मैग्ने इलेक्ट्रोमैग्नेटिज्म में पूछता है, इलेक्-, और दूसरा चैप्टर से भी पूछता है, रेडियो एक्टिविटी से भी पूछता है, लेकिन मैं रेडियो एक्टिविटी, मैकेनिक्स और काइनेमेटिक्स पढ़ के गया था। ये मेरा स्ट्रेटेजी था कि यहाँ से पढ़ लेते हैं, अगर क्वेश्चन दे तो। अब बात है कि कॉन्सेप्ट इतना हिला हुआ है कि वहाँ से क्वेश्चन भी दे दिया लेकिन मैं सॉल्व नहीं कर पाया, क्योंकि मेरे को फिजिक्स आता ही नहीं था और फिजिक्स कॉन्सेप्चुअल थिंग था, तो मैं इतना पढ़ा नहीं था, तो मैं नहीं कर पाया था। तो फिजिक्स पढ़ के गया था लेकिन क्वेश्चन सॉल्व नहीं कर पाया था एग्जाम हॉल में, ठीक है। उसके बाद है केमिस्ट्री। देखिए केमिस्ट्री मेरा बहुत अच्छा सब्जेक्ट लगता है और मैं पहले से पढ़ता था, और मैं इसको रिवाइज कैसे किया था। देखिए अगर आप स्टेट बोर्ड का स्टूडेंट है, अगर सी बी एस ई का तो कोई दिक्कत नहीं, एन सी ई आर टी तो पढ़े होंगे, और स्टेट बोर्ड का स्टूडेंट है तो देख लीजिए, इसके लिए बता रहा हूँ क्या करना चाहिए। देखिए मैं भी स्टेट बोर्ड का स्टूडेंट हूँ, मैं कोई सी बी एस ई पढ़ के नहीं आया सी बी एस ई बोर्ड से, तो मैं N C E R T book download किया, खरीद के लाया, क्योंकि डाउनलोड से पढ़ नहीं पा रहा था तो मैं लेके आया था, खरीद के लाया था। तो जितना भी केमिस्ट्री का इलेवन ट्वेल्व का पार्ट था मैं खरीद लिया था। अरे मैं क्या क्या पोर्शन पढ़ा था मैं हर बार बताता हूँ, इस बार भी बता रहा हूँ। देखिए इनऑर्गेनिक केमिस्ट्री टोटल इग्नोर कर दिया था, इनऑर्गेनिक केमिस्ट्री सिर्फ कोऑर्डिनेशन कंपाउंड पढ़ लिया था, ठीक है, वहाँ से, और कुछ नहीं पढ़ा था क्योंकि वहाँ से क्वेश्चन पूछता है। उसके अलावा मैं ऑर्गेनिक केमिस्ट्री, फिजिकल केमिस्ट्री में ज़्यादा फोकस दिया था। क्यों ज़्यादा फोकस दिया था? क्योंकि क्वेश्चन वहाँ से ज़्यादा पूछता है और दिमाग इतना दही नहीं होता है जितना इनऑर्गेनिक केमिस्ट्री में होता है। अब बात हुआ कि इनऑर्गेनिक केमिस्ट्री में क्या क्या और फिजिकल पार्ट में क्या क्या पढ़ना चाहिए। फिजिकल पार्ट में जो आपको पढ़ना पड़ेगा कि आपका जितना भी फॉर्मूलाज है, जैसे चैप्टर का नाम बोलते हैं, आपका पहले होगा मोलर कॉन्सेप्ट जहाँ से क्वेश्चन पूछता है, सॉलिड स्टेट जहाँ से क्वेश्चन पूछता है, आपका आपका केमिकल काइनेमेटिक्स हो गया, इक्विलिब्रियम चैप्टर हो गया, थर्मोडायनेमिक्स चैप्टर हो गया, आपका केमिकल बॉन्डिंग चैप्टर हो गया, आपका इलेक्ट्रोकेमिस्ट्री चैप्टर, ये सब चैप्टर से बहुत सारे क्वेश्चन पूछता है, हर साल पूछता है और इस साल भी पूछेगा क्योंकि वहां से ही पूछ सकता है क्वेश्चन, उसके अलावा पूछता नहीं। तो ये सब चैप्टर में अच्छा से बना लिया था, नोट भी बना लिया था और नोट कर लिए, मैं सेंड भी कर दिया हूँ ऑलरेडी, जो भी रजिस्टर कर दिया था मेरा ईमेल का जो फॉर्म बनाया था डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, अगर फॉर्म फिलअप करना तो कर दीजिएगा, आपको भी शेयर कर दूंगा मेरा जो जितना भी नोट मैं प्रिपरेशन किया था, ठीक है। और वो फ्री ऑफ कॉस्ट है, कोई भी चार्ज वहाँ पर नहीं है, सबसे बड़ा बात। सेकंड बात है कि ऑर्गेनिक केमिस्ट्री कैसे पढ़ा था।
ऑर्गेनिक केमिस्ट्री पढ़ने के लिए मैं कुछ चीज़ों का ध्यान रखा था। ये बात हुआ कि देखिए ऑर्गेनिक केमिस्ट्री में आपको पहले तो जानना पड़ेगा, नेम रिएक्शन से पहले आपको जानना पड़ेगा कि जनरल ऑर्गेनिक केमिस्ट्री क्या क्या होता है, जैसे रेजोनेंस क्या होता है, हाइपर कॉन्जुगेशन क्या होता है, प्लस आई इफेक्ट क्या होता है, माइनस आई इफेक्ट क्या होता है, ये सब आपको पढ़ना पड़ेगा। फिर आपको ये भी पढ़ना पड़ेगा कि एस एन वन रिएक्शन क्या होता है, एस एन टू रिएक्शन क्या होता है, सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन क्या होता है, आपका जितना भी टाइप का रिएक्शन होता है जनरल ऑर्गेनिक केमिस्ट्री, ये सब आपको जानना पड़ेगा, क्योंकि ये डायरेक्टली डिपेंडेंट है स्टेबिलिटी के ऊपर। कोई भी कंपाउंड अगर स्टेबल है, कोई भी कंपाउंड अगर एसिड है, अगर ये अटैक कर रहा है, कोई भी कंपाउंड अगर कोई भी ऑर्गेनिक कंपाउंड को जाकर अटैक कर रहा है, न्यूक्लियोफाइल अटैक कर रहा है, इलेक्ट्रोफाइल अटैक कर रहा है, उसका स्टेबिलिटी कैसे मेंटेन होता है, ये सब आपको जानना पड़ेगा। यहाँ से क्वेश्चन पूछता है। उसके अलावा जो आपको पढ़ना पड़ेगा वो है आपका नेम रिएक्शन, क्योंकि नेम रिएक्शन से बहुत सारा क्वेश्चन पूछता है। नेम रिएक्शन से कहीं पर कहाँ से भी पूछ सकता है, लेकिन पॉपुलर नेम रिएक्शन के ऊपर क्वेश्चन पूछता है, जैसे कॉन्डेंसेशन रिएक्शन हो गया, कैनिज़ारो रिएक्शन हो गया, ये सब जगह से क्वेश्चन पूछता है। ऐसे नेम रिएक्शन बहुत सारा है, तो मेरा पहले वीडियो देख लीजिएगा जेएनयू का, वहां पर मैं डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दिया था कि आपका मेरा जितना भी कॉमन नेम का लिस्ट था मैं उसको डिस्क्रिप्शन में दे दिया था, वहां पर मैं क्या क्या फॉलो करके गया था मैं दे दिया था, ठीक है, वो भी देख लीजिएगा वीडियो। अब बात हो कि केमिस्ट्री हो गया आपका आ, कैसे पढ़ना है। अब हुआ कि मैथमेटिक्स में क्या किया था। देखिए मैथमेटिक्स में कुछ चैप्टर में पढ़ के गया था, जैसे मैट्रिक्स हो गया, सेट हो गया, probability, permutation combination, integration, differentiation, differential equation, coordinate geometry इतना नहीं किया था, लेकिन वेक्टर कर लिया था वहाँ से, और इलिप्स कर लिया था, फिर हाइपरबोला कर लिया था, कुछ कुछ चैप्टर वहाँ से कर लिया था, क्योंकि वहाँ से क्वेश्चन पूछता है, ज़्यादातर क्वेश्चन यहाँ से ही पूछता है। और ट्रिगोनोमेट्रिक भी कर लिया था, क्योंकि मैथमेटिक्स ऐसा सब्जेक्ट है जितना आपको फॉर्मूला का कॉम्बिनेशन पता होगा, जितना आपको स्ट्रेटेजी पता होगा कैसे सॉल्व करना है, उतना जल्दी आप सॉल्व कर पाइएगा। जैसे मैट्रिक्स का बहुत सारा चीज़ होता है, मैट्रिक्स का आपको पता होगा कि गुना कैसे करना पड़ता है, आपको डिटर्मिनेंट कैसे निकालना पड़ता है, अगर पता होगा तो ये आपको आराम से सॉल्व कर देगा। क्योंकि जेएनयू में क्वेश्चन पूछा भी था दो हज़ार उन्नीस में, जब मैं जब मैं अपेयर किया था, सिंपल डिटर्मिनेंट निकालने बोला था, एक मैट्रिक्स दे दिया था, डिटर्मिनेंट निकालो, एक प्रोबेबिलिटी का क्वेश्चन दिया था ये निकाल दो, एक डिफरेंशिएशन दिया था वो भी मैं कर दिया था। मतलब मैथ में तीनों के तीनों चार क्वेश्चन जितना भी आया था सॉल्व कर दिया था। तो आपको भी ऐसे स्ट्रॉन्ग पॉइंट पकड़ लेना है जहाँ से क्वेश्चन पूछता है, मैं बता भी दिया था यहाँ से ज़्यादा क्वेश्चन पूछता है, तो भी प्रिपेयर कर लीजिए अच्छा से, एकदम खतरनाक वाला। हाँ, उतना टॉप लेवल का पढ़ना नहीं है, आईआईटी एग्जाम आप क्रैक करने वाले नहीं है, आपको JNU life science का एग्जाम क्रैक करना है, तो सिंपल डिफरेंशिएशन, इंटीग्रेशन ये सब पता होगा तो आप कर दीजिएगा, क्वेश्चन इतना टफ नहीं आता। अब बात हुआ बायोलॉजी का पार्ट। अब बायोलॉजी का पार्ट कैसे प्रिपेयर कीजिएगा, देखिए बायोलॉजी आप अगर जूलॉजी का बैकग्राउंड का है, बोटनी का बैकग्राउंड है, माइक्रोबायोलॉजी का, बायोकेमिस्ट्री का बैकग्राउंड है, तो आपको पता होगा कि आपका होल सब्जेक्ट तो पढ़ाया नहीं जाता है। अगर बोटनी के स्टूडेंट है तो जूलॉजी नहीं पढ़े हैं, वो जूलॉजी के स्टूडेंट तो बोटनी नहीं पढ़े, माइक्रोबायोलॉजी स्टूडेंट तो बोलेगा हम तो कुछ नहीं पढ़े हैं, तो दिक्कत हो जाता है, क्या पढ़ना है बता देना हूँ। देखिए देखिए तीन डिसिप्लिन में डिवाइड कर देता हूँ, एक होगा बोटनी, एक हो गया आपका माइक्रोबायोलॉजी, एक जूलॉजी, ठीक है।
क्लासिफिकेशन पार्ट किसी का नहीं पढ़ना है, ज़्यादातर क्वेश्चन पूछता नहीं, एक दो पूछेगा छोड़ दीजिएगा, पढ़ने का जरूरत नहीं। पचहत्तर क्वेश्चन पूछता है आपको, अगर साठ भी कर देते हैं आराम से हो जाएगा आपका। तो देखिए क्लासिफिकेशन पार्ट छोड़ के अगर माइक्रोबायोलॉजी का बात करें तो आपको माइक्रोबियल ग्रोथ पढ़ना पड़ेगा, आपको एक्सट्रीमोफाइल्स क्या होता है पढ़ना पड़ेगा, माइक्रोबियल मीडिया क्या है, प्रोकैरियोट का स्ट्रक्चर कैसा होता है, ग्राम नेगेटिव बैक्टीरिया क्या होता है, ग्राम पॉजिटिव बैक्टीरिया क्या होता है, उसको डिफरेंशिएट कैसे कीजिएगा, कितना टाइप का स्ट्रेन मिला जाता है, स्ट्रेन, ये सब आपको पढ़ना पड़ेगा। एंटीबायोटिक्स का लिस्ट पढ़ना पड़ेगा। ये सब मोस्ट इंपॉर्टेंट पार्ट है जहाँ से माइक्रोबायोलॉजी का पार्ट क्वेश्चन पूछा जाता है, तो यही पढ़ना पड़ेगा आपको, ठीक है। उसके बाद जो आपको पढ़ना पड़ेगा कि आप अगर बोटनी से क्या पढ़ना चाहिए, बोटनी से आपको पढ़ना पड़ेगा क्लासिफिकेशन, इतना पढ़िए ना पढ़िए आपका ऊपर डिपेंड करता है, लेकिन आपको जो पढ़ना पड़ेगा प्लांट फिजियोलॉजी पढ़ना पड़ेगा, जहाँ से मेजोरिटी क्वेश्चन पूछता है प्लांट फिजियोलॉजी का, ठीक है। अब प्लांट फिजियोलॉजी कौन सा क्वेश्चन पूछता है, प्लांट हार्मोन से क्वेश्चन पूछेगा, फोटोसिंथेसिस के ऊपर क्वेश्चन पूछेगा, ट्रांसपोर्टिंग सिस्टम के क्वेश्चन पूछेगा, वाटर पोटेंशियल के ऊपर क्वेश्चन पूछेगा, सेकेंडरी मेटाबोलाइट्स के ऊपर क्वेश्चन पूछेगा। तो ये ये पोर्शन है जहाँ से क्वेश्चन ज़्यादातर पूछा जाता है। आपके पास पार्थ फंडर का बुक है तो आप आराम से फॉलो करके ये एग्जाम क्रैक कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं, ठीक है। उसके बाद है कि आपको अब जूलॉजी में क्या पढ़ना है। देखिए जूलॉजी का स्टूडेंट अगर आप नहीं है तो इतना आपको अलग से प्रिपेयर करने की जरूरत नहीं, आप पढ़ लीजिएगा सेल बायोलॉजी, बायोकेमिस्ट्री, आपका इम्यूनोलॉजी पढ़ लीजिएगा, थोड़ा क्वेश्चन वहाँ से भी पूछता है। एंटी एंटीबॉडीज के ऊपर, एंटीजन, एमएससी मॉलिक्यूल क्या होता है, हाइपर सेंसिटिविटी क्या होता है, इनेट इम्यूनिटी क्या होता है, एडाप्टिव इम्यूनिटी क्या होता है, हेमाटोपोइसिस क्या होता है, लिम्फोइड प्रोजेनिटर क्या होता है, आपका माइलोइड प्रोजेनिटर क्या होता है, कैसे सेल डिवाइड करता है, T cell B cell interaction क्या होता है, आईजी रीअरेंजमेंट क्या होता है, ये सब आपको पढ़ना पड़ेगा। उसके बाद जो देखिए आपका इम्यूनोलॉजी यहाँ से कंप्लीट हो गया। अब बात हुआ कि डेवलपमेंटल बायोलॉजी पढ़े कि नहीं। देखिए बहुत सिंपल, बहुत कम क्वेश्चन पूछता है एम एस जेएनयू का LIFE SCIENCE के ऊपर कि आपको डेवलपमेंटल बायोलॉजी एक दो क्वेश्चन पूछ ले। एनिमल फिजियोलॉजी देखिए कैसे कंप्लीट कीजिएगा। एनिमल फिजियोलॉजी के ऊपर कार्डियोवास्कुलर सिस्टम पढ़ लीजिए, यूरिनरी सिस्टम पढ़ लीजिए। आप सेंट्रल नर्वस सिस्टम का कौन सा पोर्शन आपको पढ़ना है कि एक्शन पोटेंशियल कैसे जनरेट होता है, वहाँ से क्वेश्चन पूछता है, तो वो सब पोर्शन पढ़ लीजिए। अगर आप जूलॉजी का स्टूडेंट नहीं है और अगर आप ऑलरेडी जूलॉजी का स्टूडेंट है तो आपको पता होगा ये सब सिंपल चीज़ होता है, आप कर लीजिए। काउंटर करंट मैकेनिज्म क्या होता है, हार्ट कंडक्शन कैसे होता है, हार्ट का बेसिक स्ट्रक्चर क्या होता है, पंप कैसे होता है, आपको ये सब पता होगा। रीअब्सॉर्प्शन कैसा होता है, hormonal regulation, endocrine system very important, endocrine system BHU exam दीजिए या जेएनयू का एग्जाम दीजिए, बहुत इंपॉर्टेंट होता है। तो ये पढ़ लीजिए आपका बायोलॉजी का पार्ट। अगर जूलॉजी का स्टूडेंट आप नहीं है, जूलॉजी का स्टूडेंट है तो आप तो पढ़ना पड़ेगा। अब कॉमन पार्ट होता है जो हर डिसिप्लिन में रहता है, बायोकेमिस्ट्री हो गया, सेल बायोलॉजी हो गया आपका, ये सब पोर्शन हर जगह में रहता है। अब इवोल्यूशन और जेनेटिक्स से भी क्वेश्चन पूछता है, ये तो आपको पढ़ना ही पड़ेगा, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। तो इवोल्यूशन से पढ़ लीजिए, पाथफाइंडर का बुक से पढ़ लीजिए, इकोलॉजी पढ़ लीजिए, पाथफाइंडर का बुक से पढ़ लीजिए, जेनेटिक्स पढ़ लीजिए, पाथफाइंडर का बुक से पढ़ लीजिए। ये पाथफाइंडर बुक बहुत ही अच्छा काम करेगा आपके लिए, ठीक है, एमएससी एंट्रेंस के लिए। तो कोई भी दिक्कत हो, कोई भी प्रॉब्लम हो, आप डिस्क्रिप्शन में मैं अपना WhatsApp नंबर दे देता हूँ, ईमेल दे देता हूँ, इंस्टा आईडी देता हूँ, फेसबुक आईडी दे देता हूँ, पेज का आईडी दे देता हूँ, जहाँ से आपको कांटेक्ट करना है, जहाँ जहाँ आप लिंक हो सकते हैं लिंक हो जाइए हमारे साथ। मैं आपको सिर्फ जेएनयू का एंट्रेंस के बारे में नहीं बताऊंगा, आपको ईच एंड एवरी चीज़ को आपको बताऊंगा। जैसे आपको कैसे माइक्रोसॉफ्ट, मतलब आपको वर्ड तो चलाया है ना, वर्ड कैसे हैंडल करना, मैं नया यूट्यूब पे चलाया हूँ, एसओपी कैसे लिखना पड़ता है, एक्सेल को कैसे हैंडल कीजिएगा, ऑनलाइन, ऑनलाइन में कैसे आप मतलब रीजनरेट कर पाइएगा, अपना मनी भी रीजनरेट कर पाइएगा, ये सब बारे में आपको बताऊंगा न्यू चैनल जब खोलूंगा।
इस वीडियो में आपको मैं डिस्क्रिप्शन में आपका नंबर दे दूंगा, अगर कोई भी दिक्कत हो एंट्रेंस एग्जाम के रिलेटेड तो मैं इसे कॉन्सेप्ट कर कॉन्टेक्ट कर लीजिए, मैं रिप्लाई जरूर दूंगा। और मेरे चैनल के साथ जुड़े रहिए इस टाइम, हर टाइम मेरे चैनल के साथ आके जुड़ने के लिए, पे मेरे वीडियो को आके लाइक करने के लिए, कोई भी प्रॉब्लम हो, कोई भी दिक्कत हो, मेरे साथ कांटेक्ट करने के लिए प्रेम पूर्वक बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों।